तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 11 है, यानी कि 11वां चैप्टर, नाम है gubar khatir se teen khutoot। Gubar khatir जो है ना, ये खुतूत का मजमुआ है, यानी कि ख़त का किताब है, जिसमें टोटल 24 खुतूत है। 24 खुतूत में से 3 खुतूत आप लोगों को पढ़ना था, जो कि मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। ये चैप्टर एकदम कंप्लीट बेहतरीन ढंग से मैं आप लोग को पढ़ा चुकी हूँ। और तीनों खुतूत में maulana abul kalam azad क्या लिख कर किस तरह अपने जज्बातों को जाहिर कर दिए हैं लिख कर, ये हर एक चीज़ आप लोगों को पता होगा अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो। तीनों ख़त में क्या क्या बताने की कोशिश किए हैं, ये हर एक चीज़ आप लोगों को पता होगा, क्योंकि चैप्टर एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ा चुकी हूँ। आज के इस वीडियो में इस चैप्टर का टोटल सब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा, यानी कि जितना भी रिटर्न क्वेश्चन पूछा गया इस चैप्टर से आप लोगों के बुक में, उन सभी रिटर्न क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे। ठीक है, तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो सारा क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को समझ में भी आएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। So now without any delay let's go to start. तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, सवाल स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, जिसका आंसर आप लोग को एक ही लाइन में लिख देना होता है, या फिर आप यूँ कह सकते हैं कि एक ही लफ्ज़ में इसका आंसर लिखा जाता है। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहला सवाल कि gubar khatir किस ज़माने की तसनीफ़ है। यहाँ पर सबसे पहला सवाल क्या पूछ रहा है कि gubar khatir किस ज़माने की तसनीफ़ है, यानी कि gubar khatir नाम का ये जो खुतूत है ये किस साल लिखा गया, ठीक है, कब लिखा गया, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में तो लिखा ही है, और मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई भी थी कि gubar khatir जो है ना, भारत छोड़ो आंदोलन जब चल रहा था 1942 में, उस ज़माने में लिखा गया था। ठीक है, तो याद रखिएगा gubar khatir की तसनीफ़ 1942 में हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। gubar khatir में कितने खुतूत हैं, तो ये भी आप लोगों को पता ही होगा। gubar khatir में टोटल 24 खुतूत है, ये मैं आप लोगों को बताई थी, टोटल 24 खुतूत, जिसमें से आप लोग के बुक में 3 खुतूत दिया रहता है, gubar khatir se teen khutoot, जो कि आप लोगों को पढ़ना रहता है, और I hope आप लोग पढ़ भी चुके होंगे और मैं पढ़ा भी चुकी हूँ। ठीक है, अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन कि सदीक़ मुकर्रम कौन है। तो यहाँ पर सदीक़ मुकर्रम हबीब हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी को कहा गया है। ये जो है ना maulana abul kalam azad, सदीक़ मुकर्रम किसको कहे हैं? अपने दोस्त हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी को कहे हैं। ये याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछ देता है, भले ही यहाँ पर रिटर्न में पूछा है वो भी नहीं, तो ये वन लाइनर है ना, एक ही लाइन में आंसर हो जाता है इस तरह के क्वेश्चन का। तो आप यूँ कह सकते हैं कि ये वन लाइनर में भी पूछ सकता है, नहीं तो ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। और ये ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है कि सदीक़ मुकर्रम कौन है, ऑप्शन में दिया रहता है हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी, या फिर सदीक़ मुकर्रम किसको कहा गया है, तो ऑप्शन में दिया रहता है हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी। धीरे से आप लोग को टिक कर देना है जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे। चलिए आगे बढ़ते हैं। 4 नंबर सवाल, gubar khatir के खतूत किस जेल में लिखे गए? आप लोगों को बताई हूँ, किला अहमदनगर की जेल में। ठीक है, maulana abul kalam azad की 3 किताबों का नाम, कोई भी 3 किताब का नाम आप लोगों को बता देना है। यहाँ पर 3 किताब का नाम बताया गया है, पहला है gubar khatir, दूसरा है इंडिया वंश फ्रीडम, और तीसरा है तर्ज, तर्जुमानुल कुरान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, maulana azad किस मुल्क में पैदा हुए? सऊदी अरब में पैदा हुए थे। मौलाना आज़, maulana azad का साल वफ़ात क्या है, यानी कि ये किस साल इनकी मौत हुई? उन्नीस सौ अंठावन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। maulana azad पहली बार किस उम्र में कांग्रेस के सदर हुए? तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? पैंतीस साल की उम्र में ये कांग्रेस के सदर बने थे। ठीक है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, अगर चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोग खुद से ही आंसर दे पाएंगे, नो डाउट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नाइन नंबर सवाल कि maulana azad के तीन अखबारात के नाम बताइए। कोई भी तीन अखबार का नाम बता देना है। तो पहला है लिसानुल सिद्क़, दूसरा है अल-बलाग और तीसरा है अल-हलाल। इनके अखबार के साथ क्या क्या हुआ था, पूरी कहानी चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई भी थी, आप लोगों को याद भी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दसवां सवाल कि maulana azad कौन सी चाय पीते थे? तो वह चीन की चाय पीते थे, जिसका नाम क्या था? वाइट जैस्मिन। ठीक है, याद होगा आप लोगों को हर एक चीज़। देखिए चैप्टर पढ़े हैं तो आप लोग को हर एक चीज़ याद होगा जो कि मैं पढ़ा चुकी हूँ। ठीक है, और अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो ये सारा question answer करने में भी आप लोग को मज़ा आ रहा होगा, क्योंकि सवाल का जवाब आप लोग जानते होंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मुख्तसर सवालात देखते हैं, यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, जिसका आंसर आप लोग को पाँच लाइन में लिखना होता है। सबसे पहला सवाल है कि maulana azad की नसर नसर निगारी की खसूसियत बयान कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को maulana azad जो है ख़ुतूत निगारी, जो नसर निगारी करते हैं, तो मतलब maulana azad की नसर निगारी की खसूसियत यानी कि विशेषता को बताना है। पाँच छः लाइन में बता देंगे, आंसर हो जाएगा। सुनिएगा, maulana azad सिर्फ सियासतदान या ख़तीब नहीं थे, उन्होंने मुतअद्दिद तसानीफ़ यादगार छोड़े। तर्जुमानुल कुरान और gubar khatir उनकी ऐसी नसरी तसनीफ़ात हैं जिनकी बुनियाद पर maulana azad एक साहब साहब तर्ज नसर निगार तस्लीम किए जाते हैं। उनके ख़ुतूत और मज़ामीन के मुतअद्दिद मजमूए भी शाये हो चुके हैं जो उनकी नसर निगारी की बेहतरीन नमूने हैं। उनके ख़ुतूत की ज़ुबान पर अगर गौर किया जाए तो उनके नसर के नसर की दिलकशी और दिल आवेज़ हमें अपनी तरफ मुतवज्जह किए बग़ैर नहीं रहती। अल्फाज सादा है जिसमें अरबी अल्फाज व तराकीब से गुरेज़ की उम्दन कोशिश की गई है। यही खूबी maulana azad की नसरी खसूसियत है। देखिए कितना आसानी से यहाँ पर लिख दिया गया है। हाँ, यहाँ पर थोड़ा टफ लफ्ज़ का यूज़ किया गया है, लेकिन आप लोग इस, इसको आसान भाषा में भी लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि इतना टफ लैंग्वेज का आप लोग यूज़ करेंगे, इतना टफ शब्द का यूज़ करेंगे अपने आंसर में। आप आसानी से इस तरह से लिख सकते हैं कि maulana azad जो है ना वो सिर्फ सियासतदान नहीं, एक मशहूर व मकबूल ख़ुतूत निगार भी थे और उन्होंने मुतअद्दिद तसानीफ़ यादगार छोड़े, जैसे कि तर्जुमानुल कुरान और gubar khatir उनकी ऐसी नसरी तसनीफ़ है जिनकी बुनियाद पर maulana azad एक साहब तर्ज नसर निगार तस्लीम किए जाते हैं। आप लोग खुद से आंसर बना सकते हैं। देखिए ये मैं याद नहीं की थी, ये मैं अपने हिसाब से जोड़कर किस कितने अच्छे तरीके से जवाब बना दी। तो इसी तरह आप लोगों को भी क्या करना है, आंसर खुद से लिखना है, लफ्ज़ों को सजा कर खुद से लिखना है।
और उनके ख़ुतूत और मज़ामीन के मुतअद्दिद मजमूए भी शाये हो चुके हैं, यानी कि मौलाना आज़ाद की बहुत सारे ख़ुतूत और बहुत सारे मज़ामीन की किताबें भी प्रकाशित हो चुकी हैं। यही बात तो लिखा गया है, बस यहाँ पर आप यूँ कह सकते हैं उर्दू लैंग्वेज यानी कि उर्दू के शब्दों का यूज़ कर दिया गया है ज़्यादातर, इसीलिए आप लोगों को थोड़ा टफ लग रहा होगा समझने में। आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल देखते हैं। सवाल है कि मौलाना आज़ाद की हयात पर सौ अल्फाज में एक नोट तैयार कीजिए। यहाँ पर maulana abul kalam azad की ज़िंदगी पर क्या करना है, सौ अल्फाज में एक नोट लिख कर तैयार करना है जिसमें maulana abul kalam azad की हयात और ज़िंदगी के बारे में लिखा गया हो। ठीक है, तो इसका तो आंसर एकदम बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पर लिखा गया है, बहुत ही अच्छा, मतलब ये आसान भाषा में जवाब। जब मैं इसको पढ़ी ना तो मुझे अच्छा लगा। आप चाहे तो जिस तरह ये लिखा है ना इस तरह लिख सकते हैं, इसमें कुछ बदलाव करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये खुद आसान भाषा में लिखा गया है, कम मतलब ज़्यादा टफ वर्ड का यूज़ नहीं किया गया है। देखिए जवाब में लिखा है कि मौलाना आज़ाद की पैदाइश अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में मक्का मुकर्रमा में हुई, जहां उनके वालिद मौलवी खैरुद्दीन मुदरिस थे। आज़ाद का असल नाम मोहिउद्दीन और तारीख़ी नाम फ़िरोज़ बख्त था। याद रखिएगा ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया था कि तारीख़ी नाम maulana abul kalam azad का तारीख़ी नाम क्या था। ऑप्शन में फ़िरोज़ वक्त लिखा हुआ था और तो जो स्टूडेंट को पता होगा वही आंसर टिक करके आएंगे ना। तो अगर आप लोगों के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछता है कि maulana abul kalam azad का तारीख़ी नाम क्या था, तो आप लोगों को जिस भी ऑप्शन में फ़िरोज़ वक्त दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। ठीक है, और असल नाम क्या था, रियल नेम मोहिउद्दीन। वह बचपन में ही अपने वालिद के साथ कलकत्ता आ गए और उनका मुस्तकिल क़याम कलकत्ता में ही हो गया, जहाँ इब्तदाई तालीम उन्होंने अपने वालिद से हासिल की। पंद्रह साल की उम्र में उन्होंने घर पर तलबा की एक जमात को दर्स देना शुरू कर दिया, यानी कि घर पर ही पंद्रह साल की उम्र में बच्चों लोगों को ही पढ़ाना स्टार्ट कर दिए थे। फिर सहाफ़त की तरफ कदम बढ़ाया और लिसानुल सिद्क़ वगैरह निकाला, यानी कि अखबार वगैरह निकालने लगे। फिर सियासत की तरफ कदम बढ़ाया और मरकज़ी मुकाम हासिल कर लिया। तहरीक आज़ादी में बार बार जे, बार बार जेल भी गए और मुल्क की आज़ादी के बाद नेहरू काबीना में वज़ीर तालीम बनाए गए और यानी कि शिक्षा मंत्री बनाए गए और वज़ीर तालीम रहते हुए कई इनकलाबी इक़दामात किए और ओहदे पर रहते हुए ही फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन में मुख्तसर अलालत के बाद दाई अजल के लब्बैक कहा और जामा मस्जिद दिल्ली के सामने मदफून हो गए। जामा मस्जिद दिल्ली के सामने इनको दफन कर दिया गया। तो ये हो गया आंसर। तीसरा सवाल देखिए, मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों के चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है? ये भी मैं आप लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाई थी और बताई थी। मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों के चाय को एक सयाल हलवा इसलिए कहा है कि वह चाय नोशी के मामले में बहुत ही आला ज़ौक़ वाक़ हुए थे। पहली बात तो यह कि वह चाय में दूध नहीं डालते थे बल्कि सादी चाय पीते थे। maulana abul kalam azad कैसी चाय पीते थे? तो एकदम सादी, मतलब वो दूध नहीं डालते थे अपनी चाय में। दूसरी बात यह कि वह सादी चाय में चीनी बहुत कम डालते थे, मतलब ना बराबर ये चीनी डालते थे। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के ज़रिए जब चाय का रिवाज़ हुआ तो उसमें दूध डालने की रिवायत चल पड़ी और चीनी के मकदार भी बढ़ा दी गई। रफ्ता रफ्ता एक तीसरी तब्दीली यह हुई कि चाय में दूध डालने के बजाय दूध में चाय डाला जाने लगा। नतीजा यह निकला कि चाय का असली मकसद फ़ौत हो गया और इसलिए मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहा। कितने अच्छे तरीके से आंसर लिखा गया, इसी तरह से आप लोगों को लिख देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आज़ाद ने अपनी पसंदीदा चाय की जो खसूसियात बयान की हैं उन्हें इख्तसार के साथ लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को maulana abul kalam azad का जो पसंदीदा चाय है उसकी खसूसियत यानी कि विशेषता को लिख देना है। मौलाना आज़ाद ने चाय के लिए अपनी पसंदीदा खसूसियात जो बयान की हैं वह इस तरह है कि चाय पत्ती खालिस चीनी चाय हो, यानी वह चाय पत्ती जिसकी पैदावार सिर्फ चीन में होती हो। यहाँ पर बोल रहे हैं maulana abul kalam azad कि चाय पत्ती का मतलब क्या, जो चीन में पैदा हुई हो, यानी कि जो चीन में चाय पत्ती का पेड़ होता है ना, उसको मौलाना maulana abul kalam azad बेस्ट माने हैं। चाय पत्ती, असली चाय पत्ती का पेड़ चीन में ही होता है, ये बताने की कोशिश किए हैं। मौलाना आज़ाद के मुताबिक हिंदुस्तान या लंका में जो पैदावार चाय की होती है वह दरअसल नकली चाय की पत्ती है। यहाँ पर बोल रहे हैं maulana abul kalam azad कि हिंदुस्तान और लंका यानी कि श्रीलंका में जो चाय की पत्ती का पेड़ लगाया जाता है वो नकली चाय की पत्ती का पेड़ है, जबकि असल में, असल मायने में जो असली चाय पत्ती का पेड़ होता है ना वो चीन में होता है, यानी कि चाइना में होता है। और दूसरी बात यह कि चाय सादा होनी चाहिए, यानी कि बिल्कुल सादा होना चाहिए जिसमें सिर्फ पानी और चाय पत्ती हो, यानी उसमें दूध नहीं डाला जाना चाहिए। तीसरी बात यह कि चाय में शक्कर बराए नाम डाला जाना चाहिए, बल्कि अगर शक्कर डाला ही ना जाए तो ज़्यादा बेहतर है, यानी कि चाय में शक्कर बिल्कुल भी मतलब सिर्फ नाम के लिए थोड़ा सा डाल देना चाहिए, चीनी थोड़ा सा डाल देना चाहिए, और अगर डाला ही ना जाए तो और ज़्यादा बेहतर है। तो यहाँ पर जो है ना maulana abul kalam azad अपनी पसंदीदा चाय की खसूसियत बताएं, विशेषताएं बताएं कि चाय में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए और कौन सी चाय, मतलब कहाँ की चाय ये इनको पसंद है। तो चीन की चाय इनको ज़्यादा पसंद है और ये चाय में दूध वगैरह चीनी वगैरह ज़्यादा नहीं डालते हैं, दूध तो डालते ही नहीं है, चीनी सिर्फ नाम के लिए डाल देते हैं थोड़ा सा, बस यही बात है। आगे बढ़ते हैं। पांचवा सवाल है कि आज़ाद ने जेल के अहाते के किसी पुराने कब्र को देखने के बाद किन कैफियत का इजहार किया। यानी कि maulana abul kalam azad जिस जेल में रहते थे उसमें कोई एक पुरानी कब्र थी, तो उसको देखने के बाद maulana abul kalam azad को किस तरह की फीलिंग्स, मतलब वो अपनी फीलिंग्स को किस तरह अपने ख़त में ज़ाहिर किए हैं, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि जेल के अहाते में, जेल के अहाते में किसी पुराने कब्र को देखकर मौलाना आज़ाद बहुत मुतासर हुए थे। चुनांचा एक ख़त में ख़ुद फरमाते हैं कि जिस जेल में मैं कैद हूँ उसके अहाते में एक पुरानी कब्र है, ये तो नहीं मालूम कि यह किसकी कब्र है, लेकिन सैकड़ों बार इस कब्र को देखने के बाद फितरी तौर पर इस कब्र और कब्र वालों से एक निस्बत सी पैदा हो गई है। यानी कि उस कब्र को देखने के बाद maulana abul kalam azad, क्योंकि उसको बहुत बार देखे रहते हैं और उनको पता नहीं रहता है कि वो कब्र किसकी है, लेकिन फिर भी बहुत बार देखने की वजह से उस कब्र से और कब्र वाले से एक रिश्ता सा बन गया रहता है। ठीक है, तो वही बात यहाँ पर लिखा गया, आप लोग लिख सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स कि तीसरे ख़त को पढ़ते हुए मौलाना आज़ाद के बेगम की कैसी तशबीह उभरती है, यानी कि maulana abul kalam Azad की जो वाइफ़ है उनकी किस तरह की पर्सनालिटी झलकती है तीसरे ख़त को पढ़ने के दौरान, ये आप लोगों को बताना है। जवाब में लिखा है कि तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद मौलाना आज़ाद की अहलिया ज़ुलेखा बेगम की शख्सियत जो तस्बीह उभरती है, यानी कि तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद जो maulana abul kalam Azad के वाइफ़ के बारे में हमें पता चलता है ना, वो कुछ इस तरह है कि ज़ुलेखा बेगम एक वफ़ादार, समझदार और सुलझी हुई ख़ातून थी। maulana abul kalam Azad की बेगम का नाम क्या है? ज़ुलेखा बेगम। ज़ुलेखा बेगम जो कि एक वफ़ादार, समझदार और सुलझी हुई ख़ातून थी, ये हमें तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद पता चलता है। और वह बीवी की हैसियत से मौलाना आज़ाद को अपनी ज़ात से कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहती थी। यहाँ तक कि बिस्तर अलालत पर रहती थी तो जेल में मौलाना आज़ाद को यही ख़त लिखती थी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तशवीश की कोई बात नहीं। वह मौलाना आज़ाद की सियासी मसरूफ़ियात पर नज़र ज़रूर रखती थी, लेकिन उसमें कभी दखल नहीं देती थी। बहुत बड़ी बात है, इतनी अच्छी, इतनी समझदार, इतनी सुलझी हुई बेगम जो है ना maulana abul kalam Azad को मिली थी, जो कि अपनी वजह से maulana abul kalam Azad को कभी भी कोई तकलीफ़ नहीं देना चाहती थी, कभी भी किसी किस्म का तकलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहती थी। और यहाँ तक कि जब वो बिस्तर अलालत पर रहती, यानी कि उनका तबीयत ख़राब भी रहता था ना, तो वो maulana abul kalam Azad को जेल में यही ख़त लिखती थी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। देखिए कितनी अच्छी बीवी थी। तो यही चीज़ जो है ना, ये पर्सनालिटी जो है ना maulana abul kalam Azad की वाइफ़ की झलकती है तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जिसका आंसर आप लोग को लॉन्ग लिखना रहता है, यानी कि लंबा, कम से कम एक डेढ़ पेज का लिखना रहता है। तो चलिए देख लेते हैं। पहला सवाल है कि गालिब और मौलाना आज़ाद का बहैसियत मकतूब निगार मुवाज़ना कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को गालिब और maulana abul kalam Azad जो कि दोनों मकतूब निगार है, ख़ुतूत निगार है, तो इनकी हैसियत और इनके बारे में, इनकी ख़ुतूत निगारी के बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। इनमें क्या सिमिलरिटी है और क्या मतलब इनमें फ़र्क है, इनकी ख़ुतूत निगारी में क्या फ़र्क है और क्या समानता है, ये दोनों चीज़ आप लोगों को बताना है। तो देखिए, गालिब और मौलाना आज़ाद की ख़ुतूत और मकतूब निगारी की तारीख़ एक कीमती सरमाया है। जहाँ तक मिर्ज़ा गालिब और मौलाना आज़ाद की मकतूब निगारी के मुवाज़ना की बात है तो दोनों की मकतूब निगारी में कई असबाब की बिना पर नुमायाँ फ़र्क पाया जाता है। अब यहाँ पर गालिब और maulana abul kalam Azad की मकतूब निगारी के फ़र्क को बताया गया है। तो देखिए, पहली बात तो यह है कि दोनों की मकतूब निगारी में ज़माने का फ़र्क है। जी हाँ, ज़माने का फ़र्क है। मिर्ज़ा गालिब जिस वक्त मकतूब निगारी कर रहे थे उस वक्त उर्दू ज़ुबान अपने फ़ितरी हालत में थी, इसलिए मिर्ज़ा गालिब की ख़ुतूत की ज़ुबान सादा, फ़ितरी और रवा भी थी। जबकि मौलाना आज़ाद के ज़माने में उर्दू नसर की ज़ुबान इर्तिक़ाई मराहल तय कर चुकी थी, इसलिए आज़ाद की ख़ुतूत में ज़ुबान की सलासत देखी जा सकती है। मौलाना आज़ाद की ज़ुबान गालिब के मुकाबले में आलिमाना थी और एक अदबी शान के हामिल थी। मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत में मुकालमाती अंदाज़ मिलता है और यह महसूस होता है कि गोया दो आदमी आमने सामने बैठ कर गुफ्तगू कर रहे हों, लेकिन मौलाना आज़ाद का अंदाज़ तहरीर बयानिया है, यानी कि मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत, लिखे हुए ख़ुतूत को पढ़कर ऐसा लगता था कि दो आदमी एक दूसरे के आमने सामने बैठकर गुफ्तगू कर रहा हो, बातें कर रहा हो। ख़ुतूत को पढ़कर ऐसा लगता था। किसके ख़ुतूत को? तो मिर्ज़ा गालिब के ख़ुतूत को। लेकिन maulana abul kalam azad का जो ख़ुतूत था ना, वो तहरीरी, उनका अंदाज़ तहरीर बयान था, यानी कि इससे पता चलता था कि हाँ ये तहरीर किया गया है, लिखा गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा गालिब ने ख़ुतूत निगारी यानी कि मकतूब निगारी की रिवायती तर्ज को तर्क करके फ़ितरी अंदाज़ इख्तियार किया था, यानी कि अलक़ाब व आदाब के पुराने तरीके जिसमें मकतूब अलैह को इसके मरतब के मर्तबा के मुताबिक अल्फाज से मुखातिब किया जाता था। इस तरीके को छोड़कर मिर्ज़ा गालिब ने कभी मियाँ, कभी मेरी जान, कभी मेरे जैसे फ़ितरी अल्फाज से अपने ख़ुतूत का आगाज़ करते थे। यह अलग बात है कि इस तर्ज के मिर्ज़ा गालिब खुद बानी थे और ख़ातिम भी। देखिए जो अलक़ाब व आदाब होता था ना, स्टार्टिंग में ख़ुतूत के स्टार्टिंग में लिखा जाता था अस्सलाम वालेकुम, जो आदाब अलक़ाब होता था उसको मिर्ज़ा गालिब ने ही ख़त्म किया था। और उनकी जो ख़ुतूत की स्टार्टिंग थी ना, वो मियाँ या फिर मेरी जान या फिर मेरे प्यारे दोस्त, मतलब मेरे से स्टार्ट होता था। ठीक है, तो ये अलक़ाब व आदाब को ख़त्म कर दिए थे। और ये अलग बात है कि इस तर्ज के मिर्ज़ा गालिब खुद बानी भी थे, स्टार्ट करने वाले और ख़ातिम यानी कि ख़त्म करने वाले भी थे। ठीक है, ये लंबा चौड़ा आप लोगों को लिख देना है आंसर। आगे बढ़ते हैं फटाफट दूसरे सवाल की तरफ। यहाँ पर मिर्ज़ा गालिब और maulana abul kalam azad की ख़ुतूत निगारी में फ़र्क दिखा दिया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि अबुल कलाम आज़ाद के साहब तर्ज नसर निगार होने की दलीलों के साथ एक मुख्तसर मज़मून लिखिए। यानी कि एक ऐसा मज़मून लिखना है जो मुख्तसर हो, यानी कि शॉर्ट हो, ज़्यादा लंबा ना हो, लेकिन उस मज़मून में अबुल कलाम आज़ाद के साहब तर्ज नसर निगार होने की दलील हो, उस तरह का मज़मून यानी कि निबंध लिखना है। जवाब में लिखा है कि हिंदुस्तान की सियासी, अदबी और सहाफ़ती तारीख़ में मौलाना आज़ाद की खिदमात नाकाबिल फ़रामोश है। देखिए कितने अच्छे तरीके से स्टार्टिंग किया गया, इसी तरीके से आप लोगों को स्टार्टिंग में लिखना है। maulana abul kalam azad की शख्सियत मुख्तलिफ़ जहात के हामिल थी, मतलब ऐसा मज़मून लिखना है जिससे पढ़कर पता चले कि अबुल कलाम आज़ाद की हैसियत नसर निगारी में क्या थी, उस तरह की दलील आप लोगों को देनी है जिससे साहब तर्ज नसर निगार होना पता चले अबुल कलाम आज़ाद। ठीक है, आगे देखिए लिखा गया, आप लोग जिस तरह से आंसर लिखा गया है लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे देखिए, मौलाना आज़ाद सिर्फ सियासत और ख़ुताबात के ही मर्द मैदान नहीं थे, बल्कि उन्होंने मुतअद्दिद तसानीफ़ यादगार में छोड़ी है, जैसे तज़किरा जो ख़ुद नविश्त सवाना है, तर्जुमानुल कुरान की तफ़सीर तीन जिल्दों में है, इंडिया विंस फ्रीडम जो मुताल्लिक़ा अहद के सियासत के मौजू पर है, और gubar khatir जो उनके ख़ुतूत का मजमुआ है, जिनके बदौलत मौलाना आज़ाद एक साहब तर्ज अदीब और मुफ़-, और मुफरद नसर निगार तस्लीम किए जाते हैं। उनके ख़ुतूत और मज़ामीन के मुतअद्दिद मजमूए भी शाये हो चुके हैं। ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा सवाल कि उस अमर पर रोशनी डालिए कि यह ख़ुतूत आखिरकार क्यों सदीक़ मुकर्रम तक तहरीरी शक्ल में नहीं पहुँच पहुँचाया जा सक सका। यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा उल्टा पुल्टा पूछ दिया है, गलत टाइपिंग हो गया है। यहाँ पर क्वेश्चन पूछने का मतलब ये है कि आप लोगों को बताना ये है कि maulana abul kalam azad जो ख़ुतूत लिखे थे अपने दोस्त सदीक़ मुकर्रम के पास, वो ख़ुतूत तहरीरी शक्ल में उनके दोस्त सदीक़ मुकर्रम तक पहुँच क्यों नहीं सकी, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि मौलाना आज़ाद अहमदनगर और रांची जेल से जितने ख़ुतूत लिखे वह सब उनके सदीक़ मुकर्रम मौलाना हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी के नाम थे। यानी मौलाना के ख़ुतूत के मकतूब अलैह हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी थे, लेकिन यह तहरीरी शक्ल में मकतूब अलैह तक पहुँच नहीं पाए। यानी कि ये तहरीरी शक्ल में मकतूब अलैह जो है हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी इन तक नहीं पहुँच पाया, नहीं पहुँच सका। इसकी वजह यह है कि जिस ज़माने में ये ख़ुतूत लिखे गए वह हिंदुस्तान में सियासी अफरा तफरी का ज़माना था। यानी कि जब हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी के नाम maulana abul kalam azad ख़त लिखे थे, वो उस वक्त का ज़माना जो है वो हिंदुस्तान में सियासी अफरा तफरी का ज़माना था और आज़ादी की तहरीक ज़ोर शोर से चल रही थी। उसके साथ ही भारत छोड़ो आंदोलन भी उसी ज़माने में चल रही थी। कांग्रेस के तमाम बड़े लीडर इन जेलों में बंद कर दिए गए थे। यहाँ तक कि maulana abul kalam azad कई साल तक कैद व बंद रहे। उन पर तकरीर व तहरीर की सख्त पाबंदी थी। जेल से बाहर ख़ुतूत भेजने पर भी पाबंदी थी और उसी ज़माने में मौलाना आज़ाद ने इन ख़ुतूत को ज़ब्त तहरीर में लाया। ज़ाहिर है कि मकतूब निगार कैद व बंद में है और मकतूब अलैह जिस्मानी तौर पर आज़ाद, लेकिन ज़हनी तौर पर मुंतशिर और मलफूज और मफलूज। ऐसी हालत में मकतूब निगार के लिए ऐसी हालत में मकतूब निगार के लिए ख़ुतूत मकतूब अलैह तक भेजना मुश्किल ही नहीं, दुश्वार भी था। यानी कि ऐसी स्थिति ही थी, उस वक्त का माहौल ही ऐसा था, उस वक्त का सिचुएशन ही ऐसा था कि चारों तरफ से अफरा तफरी मची हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन भी उसी में था, ठीक है, और तमाम जितने भी लीडर थे वो जेलों में बंद थे और प्लस maulana abul kalam azad जो थे ना, उनकी तकरीर व तहरीर पर भी सख्त पाबंदी लगा दी गई थी, ख़ुतूत भेजने पर भी पाबंदी लगा दी गई थी। इसी वजह से जेल से बाहर इनके ख़ुतूत नहीं पहुंच पाए। यानी कि ये अपने दोस्त जो हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी के नाम ख़ुतूत लिखे थे, वो ख़ुतूत हबीबुर रहमान ख़ां शेरवानी यानी कि इनके दोस्त तक नहीं पहुंच पाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि निसाब में शामिल ख़ुतूत की रोशनी में मौलाना आज़ाद की सियासी ज़िंदगी की सरगर्मियों का नक्शा खींचिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है maulana abul kalam azad की सियासी ज़िंदगी की सरगर्मियों को, जो निसाब में शामिल यानी कि आप लोगों के बुक में ख़ुतूत दिया गया है उसकी रोशनी में उसका आप लोग बोल सकते हैं हेल्प लेते हुए आप लोगों को बताना है कि maulana abul kalam azad जो है ना वो पॉलिटिक्स में आए, राजनीति में आए तो कौन कौन से कदम उठाए, क्या क्या किए, ये आप लोगों को बताना है। सियासी ज़िंदगी की सरगर्मियों को बताना है। जवाब में लिखा है कि मौलाना आज़ाद की ज़िंदगी का एक अहम जहत सियासत भी था, जिसमें उनके जिन जिसमें उन्होंने निहायत और तंदही से हिस्सा लिया और ज़िंदगी के आखिरी लम्हों तक वज़ीर तालीम की हुकूमत हिंद की हैसियत से सरगर्म अमल रहे। मौलाना आज़ाद के ख़ुतूत में उनकी सियासी सरगर्मियों का बरमला इजहार तो नहीं हुआ है, लेकिन ख़ुतूत के बीन अल-सतूर से उनकी सियासी सरगर्मियों का बखूबी अंदाज़ा होता है। यानी कि अपने ख़ुतूत में ज़्यादातर सियासी सरगर्मियों की चर्चा नहीं किए हैं, लेकिन उनके ख़ुतूत के ज़रिए से मतलब उनकी सियासी जो भी ज़िक्र किए हैं उसके ज़रिए हमें कुछ सियासी सरगर्मियों का बखूबी अंदाज़ा हो जाता है कि किस तरह से राजनीति में आए तो क्या क्या किए, कौन कौन से कदम उठाए। ये ज़ाहिर है कि सियासी कैदी की हैसियत से जेल में रहना भी सियासी सरगर्मी का ही एक हिस्सा है। जेल में कैद के दौरान भी मौलाना आज़ाद कांग्रेस के सदर थे और जेल से ही जेल से ही कांग एक मिनट कांग्रेस लिखा गया है, अच्छा, जेल से ही कांग्रेस की रहनुमाई किया करते थे। उन्नीस सौ सोलह ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ बीस ईस्वी तक मौलाना तकरीबन चौवालीस महीने रांची में नज़रबंद रहे। नज़रबंदी से रिहाई के बाद मौलाना आज़ाद उन्नीस सौ बीस में गांधी जी के तलब पर कांग्रेस और खिलाफत तहरीक के मुश्तरक अजलास में तशरीक हुए और फिर सियासी ज़िंदगी से वह कभी अलग नहीं रह सके। उन्नीस सौ तेईस में मौलाना आज़ाद सिर्फ पैंतीस साल की उम्र में ऑल इंडिया कांग्रेस के सदर मुंतखब हुए। शायद इससे पहले इस उम्र में कोई कांग्रेस के सदर सदरात तक नहीं पहुंचा था, यानी कि सबसे कम उम्र में ये कांग्रेस के सदर बने थे। फिर उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी के दौरान मुसलसल छः सालों तक वह कांग्रेस के सदर रहे। इतने दिनों तक मुसलसल कांग्रेस की सदारत भी किसी एक शख्स के हिस्से में नहीं आई थी। मौलाना आज़ाद की सदारत के दौरान ही भारत छोड़ो तहरीक और कैबिनेट मिशन के वाक़ात हुए और मौलाना आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर तालीम बनाए गए और अपनी वफ़ात बाईस फरवरी उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी तक वह उस अहद पर कायम रहे, उस ओहदे पर कायम रहे। यानी कि जब तक इनकी मौत नहीं हुई तब तक ये वज़ीर तालीम थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तीनों खुतूत के तीनों खुतूत की अलग तलख़ीस तैयार कीजिए। यानी कि जो तीनों खुतूत आप लोगों के बुक में दिया गया है maulana abul kalam azad की, तीनों खुतूत के बारे में आप लोगों को लिखना है कि तीनों खुतूत में क्या क्या बताए हैं। तो देखिए, पहले खुतूत की अगर बात करें, पहले खुतूत की, तो gubar khatir के ज़ेर निसाब खुतूत में पहले ख़त से यह ज़ाहिर होता है कि मिजाज की एक ऐसी इनफरादियत पसंदी किस तरह से किस तरह उनकी शख्सियत में सरायत कर गई और बचपन से ही वह किस तरह आम बच्चों के अंदाज़ में नहीं जीते थे। पहले ख़त से यह ज़ाहिर होता है कि maulana abul kalam azad जो है ना, उनकी ज़िंदगी के बारे में पता चलता है। उनकी मतलब बचपन जो है, बचपन में वो आम बच्चों की तरह नहीं थे, बिल्कुल मुख्तलिफ़ थे, अलग थे। सुबह का वक्त और चाय के साथ मौलाना आज़ाद को नहायत मरगूब था। पहले ख़त को पढ़ने से साफ़ अंदाज़ा होता है कि चौवन साल की उम्र में मौलाना आज़ाद जेल की तन्हाई में अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी के हर छोटे बड़े मामलात ख़ुसूसन ज़हनी नशो नुमा पर एक तायराना निगाह डाल रहे हैं और यह ख़त एक तरह से मौलाना आज़ाद की ज़िंदगी का एक लेखा जोखा है, यानी कि पहला जो ख़त है उससे maulana abul kalam azad की ज़िंदगी का लेखा जोखा पता चलता है, ठीक है। दूसरे ख़त की बात करें तो दूसरे ख़त में मौलाना आज़ाद अपनी चाय नोशी के ज़िक्र के साथ उसकी किस्मों और मुख्तलिफ़ मुल्कों में उसके पीने के अंदाज़ और तग़य्युर के मौज़ू बताए बनाते हैं। चाय नोशी से रग़बत अपनी जगह, लेकिन चाय की ताल्लुक़ से अच्छी खासी मालूमात रखना और एक दिलपसंदी के साथ कागज़ के सफ़े पर उतार देना उनका बड़ा अदबी कारनामा है। मौलाना आज़ाद ने चाय जैसे मामूली मौज़ू पर नहायत सराहत के साथ इस तरह अपनी बातें पेश की हैं कि ख़त की कई सफ़हात बामकसद अंदाज़ में तमाम हो जाते हैं और सिलसिला ख़याल कायम रहता है। जैसे मौलाना आज़ाद की चाय नोशी एक तिलस्मी कैफ़ियत पैदा करती है और इसी तरह यह ख़त एक जादुई दुनिया की सैर कराता है। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। ये दूसरा ख़त से आप लोग को पता चल रहा है कि maulana abul kalam azad जो है ना, इसमें ज़्यादातर चाय की चर्चा किए हैं और अपने पसंदीदा चाय के बारे में बताए हैं। अपने पसंदीदा चाय के बारे में बताए हैं, ठीक है, लेकिन चाय के बारे में इतना नॉलेज रखना ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। चाय के बारे में बहुत सारी नॉलेज maulana abul kalam azad के पास थी जो कि उस ख़त में लिखे हैं, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। और आप लोग को पता होना चाहिए कि वाइट जैस्मिन नाम का चाय पीते थे कौन, maulana abul kalam azad, जो कि चीन की चाय थी वाइट जैस्मिन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा ख़त की बात करें तो देखते हैं कि तीसरे ख़त में क्या बताए हैं। gubar khatir से जो तीसरा ख़त निसाब में शामिल है वह मौज़ूआती एतबार से नहायत अहम है। मौलाना आज़ाद की अहलिया मोहतरमा ज़ुलेखा बेगम की वफ़ात क़िला अहमद नगर के असीरी के दौरान हुई थी। उनकी मौत के बाद ही मौलाना आज़ाद कलकत्ता जा सके। देखिए, तीसरे ख़त से आप यूँ कह सकते हैं कि मोहतरमा ज़ुलेखा बेगम जो है ना, यानी कि मौलाना आज़ाद की वाइफ़ थी ये, तो इनकी शख्सियत का हमें मालूमात होता है तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद, ठीक है। तो आप चाहे तो इतना लंबा चौड़ा लिख सकते हैं, बाकी मैं पढ़ नहीं रही हूँ, फटाफट आगे बढ़ते हैं क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा है। आगे बढ़ते हैं। gubar khatir के ख़ुतूत से इक़्तिबासात की तशरीह, यानी कि gubar khatir नाम का जो चैप्टर है ना, इससे इक़्तिबासात की तशरीह पूछ देता है, यानी कि सियाक़ व सबाक़ के हवाले से। इक़्तिबास का मतलब होता है टुकड़ा, ये मैं आप लोगों को बताई भी हूँ सियाक़ व सबाक़ के हवाले से कैसे तशरीह किया जाता है। अगर आप लोग यूट्यूब पर सर्च करेंगे ना, सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह कैसे करें by muskaan mam, M U S K double A N, तो आप लोगों को वो वीडियो मिल जाएगा जहाँ पर मैं आप लोगों को सियाक़ व सबाक़ के हवाले से इक़्तिबास की तशरीह करना मैं आप लोगों को बताई हूँ। तो आप लोग आसानी से देख लीजिएगा और किसी भी इक़्तिबास की तशरीह आप लोग आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो समझिए यहाँ पर इस चैप्टर से gubar khatir नाम का जो चैप्टर है, इस चैप्टर से कोई भी दो चार लाइन का इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा उठा लेगा आप लोग के एग्ज़ाम में और पूछेगा कि दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह सियाक़ व सबाक़ के साथ कीजिए, यानी कि जो नीचे दिया गया इक़्तिबास है ना, टुकड़ा, इसकी तशरीह करना है सियाक व सबाक के हवाले से, यानी कि जिस चैप्टर से ये इक़्तिबास उठाया गया है, टुकड़ा उठाया गया है, ये लाइन उठाया गया है, उस चैप्टर में इस लाइन के आगे पीछे की बात जो कही गई है ना, उसको मिला जुला कर तशरीह कर देना है, बताना है कि पूरी बात क्या है। तो देखिए यहाँ पर एक इक़्तिबास दिया गया है, gubar khatir नाम के चैप्टर से ही इक़्तिबास यानी कि लाइन उठाया गया है। मेरी दुकान मेरी दुकान सुखन में एक ही तरह की जिन्स नहीं रहती, लेकिन आपके लिए कुछ निकालता हूँ तो एहतियात की छलनी में अच्छी तरह छान लिया करता हूँ कि किसी तरह की सियासी मिलावट बाकी ना रहे। तो ये जो है ये दो लाइन उठाया गया है gubar khatir नाम के इस चैप्टर से ही। अब यहाँ पर आप लोग के एग्ज़ाम में पूछता है कि इस इक़्तिबास की तशरीह कीजिए किस चीज़ के हवाले से, तो सियाक व सबाक के हवाले से, यानी कि ये जो बात इसमें जो बात कही गई है वो आप लोगों को बताना है, इसके आगे पीछे की जो बात कही है ये मिला जुला कर इसकी तशरीह कर देना है। तो चलिए देख लेते हैं, इसका तशरीह लिखा गया है कि पेश नज़र इक़्तिबास gubar khatir के ज़ेर निसाब ख़ुतूत में पहले से माख़ूज़ है और ख़त का आखिरी पैराग्राफ है इक़्तिबास, मतलब ये जो है ना लाइन, ये ये इक़्तिबास जो है ना ये ख़त का आखिरी पैराग्राफ में है, ठीक है। और इक़्तिबास के इस हिस्से में maulana azad ने अपने मकतूब अलैह सदीक़ मुकर्रम को बराह रास्त मुखातिब करके कहना चाहते हैं कि मैं आपको ख़ुतूत में जो कुछ लिखता हूँ वो एक सियासी लीडर की हैसियत से नहीं बल्कि एक मुखलिस दोस्त की हैसियत से लिखता हूँ। तो यहाँ पर ये जो लाइन है, इस लाइन के ज़रिए maulana abul kalam Azad अपने दोस्त सदीक़ मुकर्रम को ख़त में बता रहे हैं कि मैं जो आपको ख़त लिखता हूँ ना, वो ख़त वो ख़त सियासी लीडर की हैसियत से नहीं बल्कि एक दोस्त की हैसियत से लिखता हूँ, ठीक है। चुनांचे फरमाते हैं कि मेरे अदबी व इल्मी ज़ख़ीरा और दिल की दुनिया में हर किस्म की ज़ौक़ के लोगों के लिए समान तस्कीन मौजूद है, लेकिन जब मैं आपको एक मुखलिस दोस्त की हैसियत में हैसियत में ख़त लिखता हूँ तो बहुत सोच समझ कर लिखता हूँ कि आपके ज़ौक़ के मुताबिक हो। तमाम जुमलों और ख़यालात को एहतियात की छलनी में छान कर वही अल्फाज व जुमले इस्तेमाल करता हूँ जो आपके हस्ब हाल में हो, और यह भी ख़याल और एहतियात रखता हूँ कि उन जुमलों में सियासी ख़यालात को कोई सियासी ख़यालात की कोई आमेज़िश ना हो। तो ये बात जो है ना ये आखिरी पैराग्राफ में लिखे हैं maulana abul kalam Azad. अगर आप लोग के पास बुक होगा तो पढ़कर देख लीजिएगा। तो देखें यहाँ पर इस लाइन की तशरीह कितने अच्छे तरीके से यहाँ पर कर दी गई है, लंबा चौड़ा। तो इसी तरह आप लोगों को भी तशरीह करना होता है कि इस इक़्तिबास, ये जो टुकड़ा था इसका मतलब, इसके ज़रिए मतलब क्या बताने की कोशिश की है, मतलब इस टुकड़ा का, इस इक़्तिबास का क्या मतलब हुआ, तशरीह कर देना है बस। जिस तरह से यहाँ पर किया गया इसी तरह से आप लोगों को भी करना है। अब देखिए दूसरा इक़्तिबास है, इक़्तिबास नंबर टू, यानी कि दूसरा टुकड़ा, जहाँ से देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है, ऐसा आप लोग नहीं समझिए कि ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, पूछा हुआ क्वेश्चन है ये, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और उसी तरह ये दूसरा इक़्तिबास है, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है। आप लोग क्वेश्चन पेपर उठा कर देखिए, ये क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई देगा, ठीक है। अगर आप लोगों के पास क्वेश्चन पेपर होगा तो उठा कर देखिए, क्वेश्चन दिखाई देगा कि बिल्कुल इसी तरह लिखा हुआ दिखेगा। यहाँ यहाँ अहाता के अंदर एक पुरानी कब्र है, नहीं मालूम किसकी है। जब से आया हूँ सैकड़ों मरतबा इस पर नज़र पड़ चुकी है। अब इसे देखता हूँ तो ऐसा महसूस होने लगता है कि जैसे एक नए तरह का अनस इससे तबीयत को पैदा हो गया है। कल शाम को देर तक इसे देखता रहा और मुतम्मिम बिन नूर नवेरा का मरसिया जो उसने अपने भाई मालिक अपने भाई मालिक की मौत पर लिखा था बेइख्तियार याद आ गया। ठीक है, और इस इक़्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के हवाले से कीजिए, इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था। दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के हवाले से, स्टार्टिंग में यही था। यहाँ पर जो क्वेश्चन लिखा गया है ना, दर्ज ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के साथ कीजिए, यही स्टार्टिंग में था क्वेश्चन। और ये वाला क्वेश्चन, ये वाला इक़्तिबास दिया गया था। ठीक है, आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा कर देखिए, बिल्कुल यही था क्वेश्चन। और ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, किधर गया ये, ये भी जो था इक़्तिबास, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोनों क्वेश्चन पूछा हुआ है। चलिए इसका तशरीह देख लेते हैं। अभी जो मैं पढ़ी, दूसरा इक़्तिबास की तशरीह कर लेते हैं हम लोग। पेश नज़र इक़्तिबास मौलाना आज़ाद के तीसरे ख़त के आखिरी पैराग्राफ से माख़ूज़ है, यानी कि ये जो इक़्तिबास है ये तीसरा ख़त जो है ना उसके आखिरी पैराग्राफ से लिया गया है। ठीक है, और इसमें साफ साफ पता चल रहा है ना, इस इस इक़्तिबास को पढ़ने के बाद आप लोगों को पता चल गया कि हाँ इसमें पुरानी कब्र की बात की गई है, यानी कि maulana abul kalam azad के कि जिस जेल में थे उस जेल में एक पुरानी कब्र थी। उनको नहीं पता था कि ये किसकी कब्र है, लेकिन हाँ जब उस कब्र को सैकड़ों मरतबा उनकी नज़र पड़ गई थी तो उसे देखने के बाद इनको ऐसा लगता था कि उस कब्र से और उस कब्र वाले से इनका कोई ना कोई एक रिश्ता है, ताल्लुक़ है। ठीक है, और उस कब्र को वो देखते तो देखते ही रह जाया करते थे, एक रिश्ता सा बन गया था। तो वही बात यहाँ पर भी लिखा गया है, लंबा चौड़ा आप लोग देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। पुरानी कब्र का तज़किरा गोया अलामत है ज़ुलेखा बेगम के कब्र का, कि जिसको देखकर मौलाना आज़ाद को ज़ुलेखा बेगम की याद शिद्दत से आने लगती है। इससे ये भी बात मतलब दिखाया गया है, मतलब इससे इससे ज़ाहिर क्या होता है, पुरानी कब्र का तज़किरा, यानी कि उस पुरानी कब्र को देखने के बाद maulana abul kalam azad को उस कब्र से एक रिश्ता सा मालूम होता है। क्यों? क्योंकि उस कब्र को देखने के बाद उनको अपनी बेगम ज़ुलेखा का याद आने लगता है। उनकी बेगम ज़ुलेखा का भी तो मतलब इंतकाल हो गया रहता है ना। तो अब हम लोग तीसरे इक़्तिबास को देखते हैं। ये रहा तीसरा इक़्तिबास, तीसरा टुकड़ा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है, देख सकते हैं आप लोग, ये इक़्तिबास को पढ़ सकते हैं। एक मुद्दत से जिस चीनी चाय का आदी हुआ वाइट जासमीन कहलाती है, यानी यास्मीन सफ़ेद, या ठेठ उर्दू में यूँ कहिए कि गोरी चंबेली। ठीक है, मतलब इस इक़्तिबास का अब आप लोगों को तशरीह करना है, जिसमें साफ साफ ज़ाहिर हो रहा है कि maulana abul kalam azad क्या बताना चाह रहे हैं कि वो कौन सी चाय पसंद करते हैं, मतलब वो अपने चाय की खसूसियत बयान की है। जिस चीनी चाय की वो आदी हो गए हैं उस चाय का नाम क्या है, वाइट जासमीन, उसको वाइट जासमीन कहते हैं, या फिर यास्मीन सफ़ेद कहते हैं, या फिर ठेठ उर्दू में बात की जाए तो गोरी चंबेली कहते हैं। तो इसी टुकड़े की तारीफ़ मतलब आप लोग यूँ कह सकते हैं तशरीह करना है। तो चलिए यहाँ पर तशरीह किया गया है। पेश नज़र इक़्तिबास gubar khatir के ज़ेर निसाब खतूत में दूसरे ख़त से माख़ूज़ है, यानी कि दूसरे ख़त से लिया गया है और ये ख़त के दरमियान का इक़्तिबास है। इस ख़त में अमूमन चाय और उसकी तमाम अक़साम और चाय नोशी के ज़ौक़ और उसके तमाम मुताल्लुकात पर मौलाना आज़ाद ने तफसील से रोशनी डाला है और ख़ुसूसन इस इक़्तिबास में मौलाना आज़ाद ने अपनी पसंद पसंदीदा चाय के तमाम खसूसियात बयान किए हैं। यानी कि दूसरे ख़त में और इस इक़्तिबास के ज़रिए, ये जो इक़्तिबास है यहाँ पर दिया गया है, इसके ज़रिए इसमें maulana abul kalam azad जो है वो चाय, चीनी चाय के बारे में बता रहे हैं। चाय की अक़साम यानी कि टाइप, मतलब हर चाय के अलग अलग प्रकार बता रहे हैं और वो किस तरह की चाय पीना पसंद करते हैं, अपनी चाय की खूबियों को बता रहे हैं, ये लंबा चौड़ा। और चुनांचे फरमाते हैं कि मैं मुल्क चीन के जिस चाय का एक मुद्दत से आदी रहा हूँ वह दरअसल वाइट जैस्मिन है। वाइट जैस्मिन उसका नाम है, जिसे यास्मीन सफ़ेद भी कहते हैं, जिसे रोज़मर्रा की उर्दू में गोरी चमेली भी कहते हैं। ठेठ उर्दू में क्या कहते हैं? गोरी चमेली। इस चाय की खुशबू जिस कदर लतीफ़ है उसी कदर इसकी कैफियत तेज़ वतन भी है। जहाँ तक इसके रंग की बात है तो इसे आतिश सयाल का नाम दिया जाता है, लेकिन आग का तसव्वुर तो ज़मीनी है, चाय की बुलंदी कुछ और नाम चाहती है, लेकिन इसकी मिसाल ऐसी है कि मैं सूरज के किरणों की को मुट्ठी में बंद करना चाहता हूँ और यह कहता हूँ यह कहता हूँ कि जैसे सूरज की किरणें किसी ने साफ़ शफाफ चाय की प्याली में डाल दी है। ठीक है, तो ये लंबा चौड़ा तारीफ़ किए हैं।
तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है 12th क्लास की उर्दू का चैप्टर नंबर 11 पूर्ण रूप से कंप्लीट, क्योंकि चैप्टर तो मैं आप लोगों को बहुत पहले पढ़ा ही चुकी थी और आज के इस वीडियो में सब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट हो गया और I hope आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में भी आया होगा। चैप्टर पढ़े हैं तो नो डाउट आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर समझ में आया होगा। इसीलिए लास्ट में आ-, आप सभी लोगों को यही राय देना चाहती हूँ कि आप लोग सबसे पहले चैप्टर पढ़ें और तब उसका question answer करें, तो आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आएगा, बहुत ही बेहतर तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और I hope आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दिए होंगे, जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।